Oh hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, Janmashtami आने वाली है, तो मैंने सोचा क्यों ना DIY बनाए। तो मुझे आइडिया आया इस झूले को देखकर, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं झूले से रिलेटेड एक DIY बनाऊं। तो मेरी मम्मी ने सजेस्ट किया Laddu gopal का झूला बहुत पुराना हो चुका है, तो हम लोग उसी को क्यों ना डेकोरेट कर ले। तो चलो उसको डेकोरेट करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं कहना चाहती हूँ कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो जरूर लाइक करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। चलो लेट्स बिगिन द वीडियो।
तो ये है वो झूला जिसको मैं डेकोरेट करने वाली हूँ। देखो इसका कंडीशन कितना खराब हो चुका है, कितना ओल्ड, और उसका कलर भी फेड हो चुका है। और अब मैं इसे एकदम सुंदर बनाने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैं
पुरानी चीज़ों को मैं हटा लूँगी, जैसे बीड्स, लेस, पेपर एक्सेट्रा, और अब उसे जैसे उसे कवर कर दूंगी। और जैसे उसे कवर करने के बाद ये ऐसा दिखेगा। और अब मैं इसे ड्राई होने दूंगी। और अब है बारी इसको रेड कलर से कलर करने की। ये हो गया रेडी। अब इसका कलर ब्राइट लग रहा है, लेकिन डेकोरेशन बाकी है। तो डेकोरेशन के लिए मैं क्ले यूज करूंगी। मैं इन क्ले का यूज करके मोर पंख बनाऊंगी। तो पहले मैंने कार्डबोर्ड को उसके शेप में काट लिया है। और अब मैं ग्रीन क्ले को रोलर से फ्लैट करके उसके ऊपर कार्डबोर्ड रखूंगी और उसका शेप काट लूंगी। और इसी तरीके से मैं बहुत सारे लीव्स बना लूंगी। अब मैं लीव्स के ऊपर ब्लू क्ले, पिंक क्ले और येलो क्ले लगा लूंगी। और क्ले के साथ जो टूल्स मिलते हैं उससे मैं क्ले के ऊपर मोर पंख के डिज़ाइन बना दूंगी। और ये हो गया। ऐसे ही मैंने बाकी सब पे भी कर लिया। सेम प्रोसेस से मैंने बहुत सारे मोर पंख बना लिए और उनको ड्राई होने के लिए रख दिया। और अब मैं बनाऊंगी फ्लावर। उसके लिए मैं येलो क्ले यूज़ करूंगी। क्ले का छोटा सा पीस लेकर मैं उसे अपने हाथों से फ्लैट कर लूंगी और एक साइड से उसे फोल्ड कर दूंगी। और ऐसे ही मैं पांच और पेटल्स बनाऊंगी और उनको एक साथ जोड़ दूंगी, जिससे एक फाइव पेटल फ्लावर बना लूंगी। और ऐसे ही मैं बहुत सारे फ्लावर बनाऊंगी। और हमारे फ्लावर्स हो गए रेडी। तो मैं इस स्विंग के बेस को ग्रास का लुक देना चाहती हूँ, इसलिए मैं ग्रीन क्ले यूज़ करूंगी और उसे रोलर से फ्लैट करके उसकी स्ट्रिप्स बना लूंगी। और फिर मैं उन ग्रीन स्ट्रिप्स को बेस पर स्टिक करके टूल का यूज़ करके मैं उस पर ग्रास का इफेक्ट दूंगी इस तरीके से। एंड इट्स रेडी। तो अब मैं स्विंग वाले पार्ट को डेकोरेट करूंगी। तो ये है एक पुरानी राखी का पार्ट जो मुझे बहुत फैंसी और प्यारा लग रहा था, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना इसको लगा लेते हैं। और फिर उसके ऊपर मैंने अपने मोर पंख भी लगा लिए। और इस स्विंग के किनारे पर मैं गोल्डन लेस लगाऊंगी और मैंने उसके हैंडल पे भी लगा लिया। और इन लेस के बीच में जो गैप है उसके बीच में मैं फ्लावर लगा लूंगी। पास ये दो लटकन भी है जिनको मैं यहाँ पे लगा लूंगी।
बाद में मैंने कुछ बड़े फ्लावर्स बनाए जो पर्पल, येलो और पिंक कलर के हैं। इनको मैं बाद में डेकोरेशन में यूज करूंगी। एंड सरप्राइज, मैंने लड्डू गोपाल के लिए बांसुरी भी बनाई है, वो भी दो दो। मुझे तो ये बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। अगर आपको भी जानना है कि मैंने इसको कैसे बनाया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अरे रुको रुको, एक और सरप्राइज है। एंड सरप्राइज, मैंने दो दो माखन की मटकी बनाई है और ये कितने क्यूट लग रहे हैं। इनको मैंने बहुत ही अलग चीज़ों से बनाया है। अगर आपको जानना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो मैंने इतने सारे डेकोरेशन की चीज़ें बनाए हैं, अब मैं इन्हें स्टिक कर दूंगी। And we are half way done. चलो अब जल्दी से इसको डेकोरेट करते हैं। तो मैं अपने फेवरेट और फिक्स ग्लू को यूज़ करके अपनी सारी डेकोरेशन की चीज़ों को लगाने वाली हूँ। तो पहले मैंने मोरपंख लगाए और नीचे में मैंने अपने माखन की मटकियाँ लगाई बेस की दोनों साइड पर, और अपनी दोनों बांसुरियाँ भी लगाई। और जहाँ पे भी गैप था वहाँ पे मैंने अपने बड़े वाले फ्लावर्स को भी स्टिक कर दिया। और फाइनल डिटेल्स के लिए मैंने फ्लावर्स के बीच में कलरफुल बीज लगा लिए, जिससे ये और भी सुंदर लग रहा है। और ये हो गया हमारा लड्डू गोपाल का झूला रेडी। ये कितना सुंदर और प्यारा लग रहा है, एकदम मेरे झूले जैसा फूलों से भरा हुआ लग रहा है। तो फ्रेंड्स, मुझे तो झूला बहुत पसंद आया और अगर आपको भी ये इसका मेकओवर अच्छा लगा तो लाइक करके जरूर बताना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। See you later, bye bye.